सा एक मिनट, थोड़ा कमेंट आप लोगों का देखने के लिए व्यवस्था कर लिया जाए। आप लोग लाइव हो जाएं तब तक। और क्या आपके यहाँ आवाज़ पहुँच रही है, कमेंट करेंगे तब तक हम आप लोगों के कमेंट देखने की व्यवस्था कर लेते हैं। चलिए हो गया, ठीक। क्या आवाज़ पहुंच रही है? हाँ, राधे राधे आप सभी को। क्या आवाज़ पहुंच रही है? चलिए आज सिक्सटी क्वेश्चन है, ठीक है, क्योंकि इसमें ऐड कर लिया गया है साहित्य को भी, साहित्य को भी ऐड कर लिया गया है। ठीक है, आवाज़ क्लियर पहुंच रही है। चलिए देर न करते हुए हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं। चलिए फर्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। चलिए फर्स्ट क्वेश्चन, कौन से शब्द युग्म का अर्थ संगत नहीं है? चलिए आंसर करिए, कमेंट नहीं आ रहा है आप लोगों का। आंसर आ रहा है ए, बहुत अच्छा, ए आंसर। अच्छा ए। चलिए, अंश का मतलब होता है हिस्सा, तो हिस्सा है, और इस अंश का मतलब होता है कंधा, बिल्कुल कंधा है। और दंश का मतलब होता है डंक, डंक मारना, डंक, दंश का मतलब डंक से है, और इस दस का मतलब दस से है। और अथक, अथक का मतलब होता है बिना थके हुए, ठीक है। अकथ का मतलब होता है बिना कहे हुए, यानी जो कहा ना जा सके, अकथ हो गया। इस टूक का मतलब होता है थोड़ा सा, दो टुक, दो टुक बात करनी है, यानी थोड़ी सी, टुक मतलब थोड़ा सा, जब छोटा ऊ की मात्रा लगा हुआ है। और इस टुक का मतलब जो है, इसका मतलब होता है टुकड़ा, ठीक है, फटा हुआ नहीं। तो हमारा पहला जो विकल्प दिया गया है, पहला ही विकल्प हमारा क्या हो रहा है, सही हो रहा है। पहला विकल्प जो है वो संगत नहीं है, ठीक है, पहला विकल्प संगत नहीं है। बहुत अच्छा, सभी लोगों का आंसर बिल्कुल सही आया है। चलिए आगे बढ़ते हैं दूसरे नंबर पे, क्वेश्चन नंबर दो आ जाइए। क्वेश्चन नंबर दो स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है। अब क्वेश्चन नंबर दो जो है, राजस्थान स्कूल शिक्षा प्राध्यापक परीक्षा 2018 में पूछा गया है। पूछा है कोड़ी कौड़ी शब्द युग्म का सही अर्थ किस विकल्प में है। चलिए आंसर नहीं आ रहा है अभी, आंसर नहीं आ रहा आप लोगों का, कमेंट करिए। अच्छा, बहुत अच्छा, सभी लोगों का आंसर बी आ रहा है, बी। हाँ, कोड़ी का मतलब हो गया बीस का समूह, ठीक है, बीस का समूह, ठीक है। और इसका मतलब हो गया कि एक कोई समुद्री जीव है और समुद्री जीव का जो है खोल, जीव का क्या है, खोल है। अब ये विकल्प मिला हमको कहाँ, बी में। तो सभी लोगों का आंसर लगभग आ गया है बी। अच्छा, ए आ रहा है, एक समुद्री जीव का खोल और बीस का समूह, नहीं, ठीक है, ए नहीं, बी, बी करेंगे। चलिए, ये आया है 2018 में, राजस्थान में पूछा गया है, ठीक है। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर तीन। क्वेश्चन नंबर तीन, चलिए, अद्य और आद्य, यहाँ आंसर आया थ्री का ए आ रहा है, थ्री का सी भी आया है। आद्य माने अधिक नहीं, अधिक नहीं होगा, ठीक है। आद्य का मतलब हो गया आज, टुडे, ठीक है। आज, आज कहाँ है? तो आज यहाँ ए वाला विकल्प में दिया हुआ है, ठीक है। तो बिल्कुल इसी में सही, यही सही हो जाएगा। और आद्य, आद्य का मतलब प्रथम, आदि, आदि जो शुरुआत होता है ना, आदि का आद्य बना है प्रथम, ठीक है। चलिए तो यहाँ हमारा ए विकल्प, जिन्होंने ए कहा बिल्कुल सही है, थ्री सही नहीं है, थ्री सही नहीं है, ठीक है। अरे सी वाला ऑप्शन जो है गलत है। चलिए चौथे ऑप्शन पे आइए, क्वेश्चन नंबर चार, क्वेश्चन नंबर चार थोड़ा सा स्पीड करते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर चार, कौन से शब्द युग्म का अर्थ भेद सही नहीं है? यहाँ पे आंसर आया बी। बी क्या है? कह रहा है कि कौन सा शब्द युग्म का अर्थ भेद सही नहीं है। बहुत अच्छा। अनिष्ट का मतलब होता है बुरा, बिल्कुल सही दिया हुआ है। और अनिष्ट का मतलब होता है निष्ठाहीन, नि, निष्ठ अनिष्ट, तो निष्ठाहीन, बहुत अच्छा। अचल का दिया है, अचल माने पर्वत, अचला, अचला का यहाँ क्या होना चाहिए था? पृथ्वी होना चाहिए था, बट गलत दे दिया है। क्या होना चाहिए था? पृथ्वी होना चाहिए था, धरती होना चाहिए था। अंश का हिस्सा और इस अंश का दिया है कंधा, तरंग लहर है और तुरंग जो है घोड़ा है, पर्यायवाची ठीक है, ठीक है। तो यहाँ हमारा बी ऑप्शन जो है वो गलत हो जा रहा है, बी ऑप्शन। चलिए पांच नंबर पे आइए, क्वेश्चन नंबर पाँच, फाइव, क्वेश्चन नंबर फाइव।
और पांच का आंसर आ रहा है तरड़ी और तरड़ी दिया हुआ है युग्म। ठीक है, पूछा है सही अर्थ क्या होगा, तरड़ी और तरड़ी दिया हुआ है। बी आंसर आ गया है, बहुत अच्छा। सूर्य और नाव, ठीक है, तरड़ी मीन्स होता है सूर्य और तरड़ी मीन्स होता है नाव, बहुत अच्छा, बी ऑप्शन। छह वाला पे आइए, क्वेश्चन नंबर छह, अनेकार्थ शब्द के रूप में गुरु का कौन सा अर्थ अनुपयुक्त है? गुरु का कौन सा अर्थ अनुपयुक्त है? चलिए चलिए आंसर करिए। छह का कौन सा आंसर बनेगा? छह का ये नहीं, गुरु गुरु का अर्थ जो है वो शिक्षक हो जाएगा, ठीक है। और गुरु का अर्थ जो है, जो जो गुरु होता है थोड़ा सा गरिष्ठ हो जाता है, भोजन पचाने में दिक्कत आती है तो पचा ये भी आ जाएगा। और भारी, गुरु का अर्थ भारी, ये नक्षत्र नहीं है, यहाँ पे ग्रह दिया होता तो हम ये वाला ऑप्शन चूज करते, ठीक है। एक नक्षत्र, गुरु एक नक्षत्र नहीं बल्कि गुरु एक ग्रह है, एक ग्रह लिखा होता तो सही हो जाता। डी ऑप्शन करेंगे, ठीक है, डी ऑप्शन आप सही करेंगे। केवीएस पीजीटी 2018 में पूछा हुआ है। चलिए सात नंबर पे आइए। सात नंबर, द्विज शब्द का अर्थ है, द्विज का अर्थ होता है दो बार जन्म लेने वाला, द्वि माने दो बार और ज माने जन्म लेने वाला, ठीक है, बहुत अच्छा। तो दो बार ब्राह्मण भी जन्म लेता है ऐसा माना जाता है, दांत भी दो बार, पक्षी भी दो बार जन्म लेता है, ठीक है, एक अंडे के रूप में फिर अंडे से बाहर आता है, तो दो बार ही भी इसका जन्म होता है, ठीक है। तो हमारा आंसर बनेगा क्या, इनमें से सभी, डी ऑप्शन। आठ नंबर पे आइए, क्वेश्चन नंबर आठ, आठवां क्वेश्चन देखिए, किस विकल्प में कोई भी शब्द अनेकार्थक शब्द अर्क का अर्थबोधक नहीं है? अर्क का अर्थबोधक नहीं है।
अनेकार्थी शब्द के रूप में देखना है तो यहाँ सी आ रहा है और डी आ रहा है। चलिए और लोग कमेंट करें। सूर्य तो होता ही है, ठीक है, और मदार भी होता है, अर्क का इंद्र भी हो जाएगा, अग्नि भी हो, अनेकार्थक शब्द में देखा जाए तो स्फटिक भी होगा, प्रकाश किरण भी हो जाएगा, अर्क को कह सकते हैं, लेकिन ये वाला विकल्प आपका नहीं होगा, ठीक है। कामदेव और घी, ये विकल्प आपका नहीं होगा। डी ऑप्शन, कौन सा ऑप्शन बनेगा? डी, ठीक है, डी ऑप्शन। अर्क का अनेकार्थी शब्द नहीं होगा, कौन? कामदेव और घी। क्वेश्चन नंबर नौ पे आइए। क्वेश्चन नंबर नौ, चलिए नौ का आंसर आ रहा है डी। अनेकार्थी शब्द कौन सा है? पूछा गया है अनेकार्थी शब्द कौन सा है, तो दिया है अनुरोध है, प्रार्थना है, अवस्था है, घन है, ठीक है। चलिए बहुत अच्छा, तो यहाँ पे आंसर सी भी लग रहा है। अवस्था नहीं, अवस्था में क्या लगा सकते हैं? अवस्था में क्या लगा सकते हैं? अवस्था तो एक ही बनेगा, ठीक है। घन, घन कई अर्थ देगा, अनेकार्थी में कौन जाएगा? जब कई अर्थ दे, एक दो अर्थ नहीं, जब ज्यादा अर्थ देता है, अनेकार्थी का मतलब कि ज्यादा अर्थ दे, ठीक है। तो चारों विकल्पों में से हमको चूज करना है। जैसे घन का मतलब बादल भी हो जाता है, घन का मतलब एक समूह भी हो जाता है, और एक लंबाई चौड़ाई का आयतन भी हो जाता है, ठीक है, जिसको आप घन कहते हैं। तो कई अर्थ देता है घन। चलिए दस नंबर पे आइए। अच्छा, अवस्था, उम्र और स्थिति, ठीक है, हाँ, घन हथौड़ा भी हो जाता है, बिल्कुल बहुत अच्छा, घन हथौड़ा भी हो जाएगा। हाँ, तो उसमें ज़्यादा है, चारों में से आपको चूज करना है, ठीक है। अवस्था का मतलब स्थिति नहीं है, ठीक है, अवस्था का मतलब उम्र हो जाएगा।
स्थिति नहीं होगा। चलिए दस नंबर पे आइए, कौन सा शब्द अनेकार्थी नहीं है? पृष्ठ, पानी, फल, पाप। तो दस का आ रहा है डी। डी क्या है? अनेकार्थी नहीं है पूछा है। पृष्ठ, हाँ बिल्कुल। फल, देखिए पृष्ठ का भी कई अर्थ है, फल का भी कई अर्थ है, ठीक है, और पानी का भी है, पाप का पाप ही है, ठीक है। तो बिल्कुल सही जवाब आया है डी। डी बिल्कुल सही जवाब है, पाप अनेकार्थी नहीं है। दिल्ली टीजीटी 2018 में पूछा हुआ है। चलिए ग्यारह नंबर पे आइए, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द अनेकार्थी नहीं है? देखिए क्वेश्चन कर टाइप किया जा रहा है और काफ़ी समय लग रहे हैं, तो टाइप भी कर रहे हैं, तब तक हम सोच रहे हैं कि कुछ आप लोगों को जो है ऐसे डायरेक्ट पीडीएफ बना के और तब तक प्रैक्टिस कराया जाए, ठीक है। और इस बार किसी भी तरीके से सिलेक्शन ले लेना है, ठीक है। हाँ राधे राधे, बिल्कुल सिलेक्शन ले लेना है इस बार, चाहे जैसे भी हो, उसके प्रति चाहे जो कुछ जो कुछ करना पड़े, ठीक है। साम दंड भेद सब अपनाया जाता है, तो यहाँ सब अपनाइए और टेस्ट बेहतर करिए। जब बेहतर आप अभी से करना शुरू करेंगे तो उस दिन भी बेहतर होगा। ग्यारह नंबर का बताएंगे कौन सा शब्द अनेकार्थी नहीं है, और दिया है आयु, पत्र, मान और अंक। तो सभी लोगों का आया है आंसर सी। सी नहीं होगा, ठीक है। सी मान, मान तो कई अर्थ दे देगा, ठीक है, मान कई अर्थ देगा, अनेकार्थी नहीं है आयु। आयु जो शब्द है वो अनेकार्थी नहीं है। आयु का एक ही है एज से मतलब, ठीक है। बाकी सभी जो है पत्र के कई अर्थ होते हैं, अंक के भी कई अर्थ होते हैं और मान के भी कई अर्थ होते हैं। चलिए बारह नंबर पे आइए। बारह नंबर, जैसे पत्र के लिए चिट्ठी भी कह सकते हैं, पंखा, पंख भी हो जाता है, पत्ता भी हो जाता है, है ना। और मान का मतलब होता है सम्मान होता है, इज्जत होता है, नाप तौल होता है, एक परिमाण होता है, अभिमान भी होता है, तो कई अर्थ होते हैं। और अंक का नाटक में एक अंक आता है और अंक से अध्याय भी बनता है, अंक से चिन्ह भी बनता है, संख्या एक है, तो कई हो जाते हैं। खग का अर्थ नहीं है, खग का अर्थ नहीं है, तो क्या खग का अर्थ आकाश होता है क्या? अरे बाण भी उड़ता है, खग भी उड़ता है, ठीक है, पर आकाश थोड़ो ना, आकाश होगा यहाँ पे। अब थोड़ा सेंस लगाना है, चारों में से श्रेष्ठ हमारा आंसर क्या। खग क्या करता है? पक्षी आप मान लेते हो तो पक्षी उड़ता है ना, यानी उड़ने वाले जीव को हम क्या कह लेते हैं? खग कहते हैं। तो तारा आकाश में है, वो भी उड़ रहा है, और बाण उड़ रहा है, पक्षी उड़ रहा है, तो खग माने क्या है? उड़ने वाला ही तो होगा ना, आकाश थोड़ा ना। आकाश तो खुला, ये पूरा फील्ड जो दिख रहा है ऊपर वो सब आकाश ही है, ठीक है। बारह का आपका ए आंसर हो जाएगा। चलिए तेरह नंबर पे आइए। खग माने उड़ने वाला जीव, आकाश में विचरण करने वाला, ठीक है। तो आकाश में जो भी उड़ता हो उसको आप खग कह सकते हैं। चलिए तेरह नंबर पे आइए, क्योंकि अनेकार्थी शब्द है ना, घन का अर्थ नहीं है। देखिए पूछ दिया, घन का अर्थ नहीं है। अब यहाँ आपको दिखाई दे देगा कि घन जो है अनेकार्थी शब्द है। यहाँ आंसर आ रहा है कि तेरह का ए, बहुत अच्छा। घन का मतलब घर नहीं है, बाकी हथौड़ा भी है, बड़ा वाला जो हथौड़ा होता है उसे हम कहते हैं घन। और बादल, घन का अर्थ बादल भी होता है और घना भी होता है, ठीक है, घन का घना भी होता है। आ जाइए चौदह नंबर पे आइए। चौदह नंबर, निम्नलिखित में से एकार्थी शब्द कौन सा है? एकार्थी मतलब एक अर्थ वाला, यानी अनेकार्थी न हो, ध्यान से समझना, अनेकार्थी न हो, एक अर्थ वाला, ठीक है। चलिए बहुत अच्छा आंसर आ रहा है, बिल्कुल बी। अभिमान का अर्थ केवल अभिमान ही होता है, ठीक है, घमंडी, तो उसी सेंस में इसको लिया जाता है। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। चलिए बी आंसर, बाकी सभी का अर्थ है, कई अर्थ है, ठीक है। आ जाइए पंद्रह नंबर पे आइए। पंद्रह नंबर का है इंद्रजालिक शब्द का सही सटीक अर्थ क्या होगा? सही और सटीक अर्थ क्या होगा? ऐन्द्रजालिक चमत्कारी होगा, भ्रामक होगा, या जादूगर होगा, या प्रवंचक होगा?
हम्म, बहुत अच्छा, बिल्कुल बिल्कुल सही जवाब जा रहा है, जादूगर। ऐन्द्रजालिक का अर्थ होगा, अगर सटीक अर्थ देखें तो जादूगर होगा, बाकी घुमा फिरा के तो अर्थ ले सकते हैं। बहुत अच्छा है, जादूगर। सोलह नंबर पे आ जाइए, क्वेश्चन नंबर सोलह। साठ क्वेश्चन हमको देखना है। और एक चीज और क्या करिए आप लोग, जो क्वेश्चन आप, आप गलती करते हैं या मिस्टेक करते हैं उनको नोट किया करिए, ठीक है, तब तैयार हो पाएगा। क्योंकि हमारा रूल तैयार करने का यही है कि यदि आपके सामने से एक प्रश्न गुजर गया और वो आपको नहीं आया और वो आपके सामने से गुजरा है एक बार, तो वो दूसरी बार जब गुजरे तो गलत नहीं होना चाहिए, ठीक है। पहली बार अगर है तो गलत हो गया कोई बात नहीं, लेकिन दूसरी बार गलत नहीं होना चाहिए, ये आपका टारगेट होना चाहिए, तब हम सिलेक्शन पा सकते हैं, ठीक है। हमारा तो जब टेस्ट पेपर दिया करते थे तो हमारा ये पहले ही लक्ष्य होता था कि पहली बार गलती हो गया उससे माफ़ी है, लेकिन दूसरी बार गलती नहीं होना चाहिए मुझसे, ये मेरा टारगेट रहता था। यही टारगेट आपको करना है। एक बार हो गया हो गया, लेकिन कहीं भी आप चाहे पढ़िए, चाहे टेस्ट पेपर पढ़ रहे हो, चाहे खुद लगा रहे हो या कहीं एग्जाम टेस्ट दे रहे हो, जहां भी क्वेश्चन अगर आपके सामने से एक बार गुजर गया तो कोशिश ये रहे कि दूसरी बार गलती ना हो। चलिए सोलह नंबर का आ जाइए। दिया है इनमें एक मोक्ष का पर्यायवाची शब्द है, मोक्ष का, तो मोक्ष का क्या होगा? आपका आंसर आया अच्छा, ए में क्या है? निर्वाण। हाँ, मोक्ष का अर्थ होता है निर्वाण, पर्यायवाची शब्द बनेगा क्या? निर्वाण प्राप्त हो गया, ठीक है, मोक्ष मुक्ति मिल गई। चलिए सत्रह नंबर पे आ जाइए। सत्रह नंबर जीआईसी प्रवक्ता भर्ती परीक्षा 2017 में पूछा गया है। सौदामिनी का पर्यायवाची शब्द है, पर्यायवाची सौदा, सौदामिनी। विबुध दिया है, शक्र दिया है, क्षणप्रभा दिया है, कासार दिया है। बहुत अच्छा आंसर आया क्षणप्रभा, बहुत अच्छा। सौदामिनी, सौदामिनी किसे कहते हैं? बिजली को, चंचला, चपला, विद्युत, ठीक है, बहुत अच्छा। अट्ठारह नंबर पे आ जाइए। अट्ठारह नंबर, इनमें से अग का पर्यायवाची शब्द नहीं है। चलिए, अग का पर्यायवाची शब्द नहीं है।
ज्ञ मतलब होता है ज्ञानी और अ मतलब होता है हाँ नहीं, ठीक है। तो जो बिग का मतलब ज्ञानी होता है, बिग का मतलब क्या होता है, ज्ञानी होता है, और ये मूर्खों की बात कर रहा है, तो इसके लिए ये सही है, ये सही है, ये सही है, बट ये पहला विकल्प सही नहीं हो रहा है, ठीक है, बहुत अच्छा। चलिए कौन सा क्वेश्चन है, हाँ उन्नीस नंबर, कौन सा बनेगा? यहाँ पे आंसर सभी लोगों का आ गया है डी डी डी। निम्नलिखित विकल्पों में से एक विकल्प शेष का पर्यायवाची शब्द नहीं है, उसे छाटिए। तो जो शेष है, ठीक है, इसका जो है पर्यायवाची नहीं है। शेष का भुजंग है, विषधर है, मकर है और अही है, ठीक है। तो शेष से शेषनाग हो जाएगा, विषधर बिल्कुल बहुत अच्छा, भुजंग और अही हो जाएगा, लेकिन मकर नहीं होगा, ठीक है, मकर नहीं होगा। बहुत बढ़िया, सभी लोगों का आंसर आया कि डी। चलिए आ जाइए बीस नंबर पे। बीस नंबर, क्वेश्चन नंबर बीस, हिंदी का पर्यायवाची शब्द क्या है? सॉरी, अग्नि का, अग्नि का पर्यायवाची शब्द लोचन, अनल, अनिल और धनुज दिया हुआ है। अग्नि के लिए क्या बनेगा? बहुत अच्छा, सभी लोगों का आंसर आया बी। सी आ गया है। सी क्या? अनिल, अनिल हवा होता है ना, अनिल नहीं होगा, ठीक है। हाँ अनल, देखिए अनिल और अनल में बहुत कंफ्यूजन होता है। अब इसको कैसे पहचानेंगे, इसका ट्रिक है। देखिए बहुत कंफ्यूजन यहाँ होता है, इस कंफ्यूजन से बचने के लिए एक उपाय दे देता हूँ। आप लिखिएगा अग्नि, ठीक है। अब देखिए यहाँ नौ पे मंत्रा लग चुका है, तो अब इसका जो आंसर आएगा बिना मंत्रा वाला आएगा, ठीक है ना। हाँ देखिए यहाँ मंत्रा लग चुका है तो यहाँ मंत्रा वाला नहीं आएगा। और जबकि अनिल में क्या है, मंत्रा आएगा। ये देखिए छोटी ई की मात्रा लग गई। जब यहाँ अग्नि में लग चुका है तो इसका जो पर्यायवाची आएगा उसमें नहीं लगेगा, नहीं तो बैलेंस डिस्टर्ब हो जाएगा, ठीक है। बात समझ में आया? ऐसा दिमाग थोड़ा सा लगाइए। और ये क्या है, हवा का हो जाएगा।
ठीक है, चलिए तो हमारा आंसर क्या बना? अनल। ये कई बार ये प्रश्न आसान है बट गलती हो जाता है, ठीक है, प्रश्न में दम नहीं है पर उस समय जो है मिस्टेक हो जाता है, कंफ्यूजन होने लगता है। इक्कीस नंबर पे आइए, ये कई बार होता है, आया आता हुआ प्रश्न फिर कंफ्यूजन होने लगता है कि क्या किया जाए इसमें, ठीक है। तो थोड़ा सा आप किसी चीज से जो है उसको जोड़ देंगे ना जब, तो वो कंफ्यूजन क्रिएट नहीं होगा। फिर पुष्प का पर्यायवाची है, पुष्प का, अब कनक दिया है, कंचन दिया है, ललित दिया है, सुमन दिया है, तो क्या लगाएंगे? बहुत अच्छा, सुमन लगाएंगे, ठीक है। बाईस नंबर पे आइए, बाईस नंबर देखिए, दिया है पृथ्वी का पर्यायवाची नहीं है, और सविता लिखा है, धरा लिखा है, वसुधा लिखा है, भू लिखा है। पृथ्वी के लिए कौन सा नहीं है? चलिए कौन सा नहीं है? सविता किसका पर्यायवाची है? कमेंट कर देंगे। ए, आप लोगों का आंसर आ गया कि ए है। सविता किसका पर्यायवाची है? कोई कमेंट कर दे। ठीक है, कोई बात नहीं। सूर्य का है, किसका पर्यायवाची है ये? सूर्य का, ठीक है। और हमको क्या चाहिए? पृथ्वी का चाहिए था। चलिए तेईस नंबर पे आइए। हाँ बिल्कुल, सन का, सूर्य का, बहुत अच्छा। चलिए तेईस नंबर पर कपड़ा का पर्यायवाची है, कपड़ा का पर्यायवाची है। रिजल्ट बनाना है आप लोगों को, चाहे जैसे भी बनाना हो, ठीक है। रात दिन एक करना पड़ेगा, थोड़ा सा आ, जो पढ़ाई का तरीका है उसे बदलना पड़ेगा, प्रैक्टिस ज़्यादा करनी है, बिना प्रैक्टिस का संभव नहीं है। ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस, आप रूम पे भी रहते हैं तो भी प्रैक्टिस करिए, ठीक है, चार विकल्पों के साथ। और सप्ताह में एक बार गोला जरूर भरिए, गोला वाला गलती नहीं होना चाहिए। चलिए कपड़ा का पर्यायवाची है, कपड़ा के लिए आप क्या करेंगे? तो सभी लोगों का आंसर आ गया ए। ए में क्या दिया है? वसन, बहुत अच्छा, वसन दिया हुआ है, ठीक है। यहाँ अमृत दिया है, यहाँ कमल दिया है, यहाँ इंद्र दिया है, ठीक है। अब हमको क्या मिल गया? हमको मिल गया वसन, वसन मतलब कपड़ा। चलिए आ जाइए आगे, चौबीस पच्चीस, ये कौन सा क्वेश्चन था? तेईस था ना, चौबीस पे आइए। चौबीस, निम्नलिखित में से क्या मोर का एक पर्यायवाची नहीं है? अब मोर का कौन नहीं है ये आपको बताना है।
तो यहाँ आंसर आ रहा है बी, मेदनी पृथ्वी का। बहुत बढ़िया, इन्होंने कहा कि सर मेदनी पृथ्वी का है, बिल्कुल मेदनी इक्वल पृथ्वी, पृथ्वी, ठीक है, बहुत शानदार, बी ऑप्शन होगा। बाकी सब है, मयूर का, मोर के लिए मयूर और कलापी और केकी याद कर लीजिए, ये एक एक साथ याद करते जाइए इनको, ठीक है, और नोट भी करते जाइए। जो कठिन लगे आपको उस शब्द को नोट करिए। यही तरीका होता है पढ़ने का, ऐसा नहीं कि बस कथा सुने और चल दिए, प्रसादी के लिए इंतजार कर रहे हैं, लाइन लगाए हैं कब प्रसादी मिले, ठीक है। 24 के बाद 25 नंबर पर आइए। प्रसादी लिए घर चले गए, ऐसा नहीं होता है, थोड़ा सा नीचे नोट करें। किस विकल्प में सभी शब्द सरस्वती के पर्यायवाची नहीं है? सरस्वती के पर्यायवाची नहीं है किसमें जो दिया हुआ है कि सरस्वती का पर्यायवाची न बन पाए? तो यहाँ दिया है गिरा, हंसवाहिनी, वागीश्वरी, वांगमयी और सुरभि, बीड़ापाड़ी, शारदा और भारती। कौन सा बनेगा? चलिए, तो यहाँ आंसर आया है सी, ठीक है, सी। बाकी ये ये भी है, ये भी है, ये भी है, बट ये सी वाला ऑप्शन नहीं है। क्यों नहीं है? सुरभि का अर्थ क्या होगा कमेंट करेंगे। 26 नंबर तब तक क्वेश्चन हम लगा देते हैं। चलिए 26 नंबर, चलिए कमेंट करिए। सुरभि किसका पर्याय है? गाय का। बहुत अच्छा, कामधेनु गाय, ठीक है, बहुत बढ़िया, पृथ्वी गाय, ठीक है, हाँ। चलिए, इनमें से किस विकल्प के सभी शब्द परस्पर पर्यायवाची नहीं हैं? प्रश्न एक और आ गया ऐसा ही, राजस्थान स्कूल शिक्षा अध्यापक परीक्षा 2018 में पूछा गया है। चलिए, इनमें से किस विकल्प के सभी शब्द परस्पर पर्यायवाची नहीं हैं? तो यहाँ बी भी आ रहा है, डी भी आ रहा है, सी भी आ रहा है, ऐसा क्यों? कौन सा है? सभी शब्द परस्पर पर्यायवाची नहीं है पूछा है। दुकुल है, वसन है, कच्छ है, कुंतल है, गगन है, शून्य है, तट है और मदार है।
ठीक है, तो देखिए तट, तट का मदार नहीं होगा, यहाँ पे यही विकल्प सही होगा। ठीक है, जो तट चीज अलग है, मदार चीज अलग है, और बाकी सबका जो है मैच कर रहा है। ठीक है, सभी का मैच कर रहा है, क्योंकि दुकुल का वसन हो जाता है, वस्त्र होता है। डी ऑप्शन आपको लगाना है। ठीक है, ये परस्पर पर्यायवाची नहीं है, बाकी सब पर्यायवाची है। चलिए 27 नंबर पे आइए, क्वेश्चन नंबर 27, सूर्य का पर्यायवाची शब्द नहीं है। प्रभाकर दिया, दिनकर दिया, दिवाकर दिया और निशाकर दिया। निशाकर किसका है? बहुत अच्छा, बिल्कुल डी ऑप्शन। आ जाइए 28 नंबर पे, क्वेश्चन नंबर 28, स्त्री का पर्यायवाची है। स्त्री का पर्यायवाची है। D triple S B P G T 2018 में पूछा हुआ है। तो यहाँ आंसर आ गया बी। बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। बाकी जो है चारू मने सुंदर होता है, रमणीक मने भी सुंदर हो जाएगा, रम्य मने भी सुंदर हो जाएगा, बट स्त्री का जो पर्यायवाची होगा वो रमणी होगा। ठीक है, बहुत अच्छा। 29 नंबर पे आइए, 29 नंबर, अमृत का पर्यायवाची है। सुधा दिया है दिया, दीर्घ दिया और मोद दिया है अमृत के लिए। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, ठीक है, सुधा, सुधा अमृत। चलिए बिल्कुल सही जवाब है। 30 नंबर पे आ जाइए, क्वेश्चन नंबर 30, 30, देवता का पर्यायवाची नहीं है। देवता के लिए पर्यायवाची शब्द नहीं है। हाँ बहुत अच्छा है, यहाँ आंसर आ रहा है बी, आंसर भी आ गया। सुर, सुर माने तो देवता होता है, देवता अमर होता है, देव भी होता है। वित्त नहीं होगा, वित्त का मतलब धन होता है। ठीक है, वित्त किसका पर्यायवाची है? धन का। चलिए 30 क्वेश्चन यहाँ हमारे व्याकरण के समाप्त होते हैं। व्याकरण के 30 प्रश्न जो है, अ, वो समाप्त।
ठीक है, अब हमारे जो अगले प्रश्न हैं वो लिए जाते हैं साहित्य से। अरे ये कहाँ से आ गया एक, ये रिपीट होने लगे क्या? चलिए दो और हैं, ये रिपीट हो गए हैं, एक क्वेश्चन रिपीट हो गया है ये वाला, ठीक है, ये वाला रिपीट हो गया है, इसका यही विकल्प होगा, रिपीट बन गया है, इकतीस क्वेश्चन हो गए हैं, कोई बात नहीं। चलिए साहित्य, साहित्य से आ जाइए, पहला क्वेश्चन साहित्य के लिए, लेकिन अब हम चलेंगे इसी में ऐड करते हुए थर्टी वन, ठीक है, नहीं थर्टी वन लिखने में भी दिक्कत आएगी, एक नंबर लगाते हैं, एक नंबर, क्योंकि लिखने में भी दिक्कतें आएगी, एक नंबर रहेगा तो आसानी से एक लिखा जाएगा, ठीक है, आप लोगों को टाइप करने में सुविधा रहेगी, एक नंबर रखिए, ठीक है। चलिए एक नंबर। अच्छा, पढ़ने का सही समय क्या होता है? जब मन करे पढ़ने का, ठीक है, वही समय बेस्ट होता है। बाकी अगर कोई जगा कर कहे चल चल उठ पढ़ाई कर, तो कोई मतलब नहीं है। जब इच्छा ही नहीं हो रही है तो पढ़ने का क्या मतलब है, ठीक है। पढ़ने का बेस्ट समय वही होता है जब अंदर से कहे स-, मन कहे कि अब पढ़, तो अब पढ़ोगे तो कुछ बेनिफिट होगा। अब ज़बरदस्ती कोई पढ़ाएगा चल बैठ बैठ के पढ़ो, सुबह भोरे में चार बजे जगा दिया, आप जगते नहीं हैं, कभी पढ़ते नहीं हैं, और कोई जगा दे और आपकी इच्छा ही नहीं है, आप सर के हाथ रख करके और बार बार झपकी ले रहे हैं, तो कोई फ़ायदा नहीं, कम से कम सो ही लो अच्छा से, झूठे झपकी मारने से क्या फ़ायदा है, ठीक है। तो पढ़ने का अच्छा समय वही होता है जब अच-, मन कहता है कि नहीं अब पढ़ाई किया जाए, ठीक है, तब। और उसके लिए थोड़ा ज़रूरत पड़ता है मोटिवेशन का। जब मो-, मन तभी करेगा जब आप मोटिवेट रहेंगे, ऊर्जा स्रोत रहेंगे एकदम से, तब, नहीं तो ऐसे मन नहीं करेगा जी, निराश मन से आप पढ़ाई नहीं कर सकते। तो उसके लिए ज़रूरी चीज़ है कि रूम को जो है थोड़ा सा मोटिवेशन बना के रखें, ठीक है। चलिए पहला क्वेश्चन का क्या बनाए हैं, महत्वाकांक्षा का मोती निष्ठुरता की सीपी में पलता है, यह प्रसाद के किस नाटक का कथन है? बहुत अच्छा, क्या, क्या आंसर लगाए हैं, एक नंबर आप लगाइए, ठीक है। इकतीस लिखने में आप लोगों को भी दिक्कत होगी, इसलिए मैंने उसको कर दिया एक, ठीक है। चंद्रगुप्त नाटक से है, बहुत अच्छा। चंद्रगुप्त नाटक में कहा गया है कि महत्वाकांक्षा का, अ, जो मोती होता है निष्ठुरता के सीपी में पलता है। ये कौन कहता है? चाणक्य कहता है कि <clears throat> जो महत्वाकांक्षा होती है, यानी कि उसको अगर पूरा करना चाहते हो, इच्छा को पूरा करना चाहते हो तो निष्ठुर बनो, ठीक है। वो क्या कहते हैं? निष्ठुर। चलिए आ जाती है दूसरा क्वेश्चन आ जाइए अब।
यानी मोह माया से दूर हो जाइए। कोई बात नहीं, आराम से सोइए, नींद पूरा करो सोकर, ठीक है। क्योंकि मैं मैं भी कभी सुबह पढ़ा नहीं, आज तक का रिकॉर्ड रहा है। मुझको ज़बरदस्ती घर वाले समझते नहीं थे, जगा तो देते थे भोर में, लेकिन पढ़ता तो मैं भी नहीं था। अब वो जैसे चले जाते मैं झपकी मारता रहता था, ठीक है, और आके फिर बोलते रहते, लेकिन कोई फ़ायदा नहीं है। पढ़ो तो मन से पढ़ो, नहीं पढ़ने तो कम से कम नींद पूरा कर लो। तो अगर जो बच्चा भोर में नहीं पढ़ पाता है उसे सोने दो, उसे जगा कर डिस्टर्ब मत करो, कम से कम नींद पूरी रहेगी तो दिन में पढ़ेगा, ठीक है। अगर उसकी नींद पूरी नहीं हो पाएगी तो दिन में भी सोएगा। चलिए यहाँ आंसर क्या बनेगा? कौन सा नाटक भारतेंदु का नहीं है? अब दिया है सत्य हरिश्चंद्र दिया हुआ है, मयंक मंजरी दिया है, भारत दुर्दशा दिया है, प्रेम जोगनी दिया है। कौन सा विकल्प लगाएंगे? चलिए बी ऑप्शन लगाएंगे, मयंक मंजरी। चलिए बहुत अच्छा, तो सभी लोगों का आंसर लगभग बी ही आया है, ठीक है, मयंक मंजरी। आ जाइए क्वेश्चन नंबर तीन पे। क्वेश्चन नंबर तीन, भारतेंदु के अनुसार हिंदी का पहला मौलिक नाटक, भारतेंदु ने किसे कहा कि ये हिंदी का पहला नाटक है? भारतेंदु जी के अनुसार सोचना है। हाँ, उन्होंने कहा कि मेरे पिताजी का एक नाटक है नहुस, वही हिंदी का पहला नाटक होगा, है ना। बहुत अच्छा, बिल्कुल सही जवाब, नहुस। ठीक है, बहुत अच्छा। चार नंबर पे आइए। लग रहा है उपन्यास का टाइम जो है थोड़ा सा चेंज करना पड़ेगा, ठीक है। आज टाइम पता चल जाएगा कि कितने में दोनों कवर हो रहे हैं। चलिए, आधे अधूरे नाटक के प्रमुख पात्र, प्रमुख स्त्री पात्र का नाम क्या है? आधे अधूरे जो नाटक है उसमें जो स्त्री पात्र है, जो मुख्य स्त्री पात्र है, वैसे तो कई हैं, तो उसमें से जो मुख्य है उसका नाम आपको बताना है। और आंसर करिए तो अच्छा फास्ट किया जाए, जाने में तो फास्ट ही करते हैं, लेकिन मेरा ये रहता है कि आप लोग क्वेश्चन को आराम से सभी लोग देख लो, ठीक है।
फिर भी एक घंटा से कुछ ऊपर लगेगा मुझे पता है, क्योंकि साठ क्वेश्चन है, साठ क्वेश्चन का मतलब कि थोड़ा सा एक घंटा से ऊपर हो जाएगा। चलिए आप लोग का आंसर भी तो देखिए, अभी कितने लोगों का आया, तीन चार लोगों का दिखाई दे रहा है। सी आंसर आया, सी, बहुत अच्छा। सावित्री है, देखिए आधे अधूरे जो नाटक है ना उसमें सावित्री पात्र जो है, स्त्री पात्र मुख्य भूमिका में है, ठीक है, जो महिला है उसकी। चलिए, ब्राह्मण न तो किसी के राज्य में रहता है और न ही किसी के अन्न पर पलता है, यह कथन जयशंकर प्रसाद के किस नाटक से लिया गया है? देखिए मध्य प्रदेश असिस्टेंट प्रोफेसर पूछा हुआ है 2017 का क्वेश्चन। हाँ मीडियम साइज चल रहा है, ठीक है, मीडियम में चल रहा है, कोई बात नहीं। पाँच का सी, बहुत अच्छा, चंद्रगुप्त, ठीक है, चंद्रगुप्त। कौन कहता है ये कि ब्राह्मण न तो किसी के राज्य में रहता है और न ही किसी के अन्न पर पलता है? विष्णुगुप्त का है, चाणक्य का, ठीक है। ये कौन सा क्वेश्चन था? क्वेश्चन नंबर तो लिखे ही नहीं, पांच नंबर है। चलिए पांच नंबर, छह नंबर पे आ जाइए। क्वेश्चन नंबर छह, धर्मवीर भारती का नाटक जिसमें महाभारत के कथानक को लेकर आधुनिक युग के अनुकूल अर्थ प्रस्तुत किया गया है, तो क्या स्कंदगुप्त हो सकता है, या अंधायुग हो सकता है, या लहरों का राजहंस हो सकता है, या आषाढ़ का एक दिन हो सकता है? एनवीएस TGT हिंदी 2016 में पूछा गया है। देखिए इन सब में जो पेपर प्रश्न पूछता है तो नाटक का स्टोरी से पूछता है, ठीक है। जैसे पूछ दिया ना धर्मवीर भारती का नाटक जिसमें महाभारत के कथानक को लेकर के, तो उस चाहे नाटक हो चाहे उपन्यास हो चाहे कहानी हो, उसके बारे में थोड़ा पता होना चाहिए कि उसकी स्टोरी कहाँ से है। बहुत अच्छा, अंधायुग, अंधायुग सात नंबर, ये तो बड़ा लग रहा है, सात नंबर, रुकिए इसको मैं थोड़ा सा छोटा करता हूँ, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर सात, स्क्रीन पे मैंने इसको छोटा कर दिया है, ये हो गया आपका क्वेश्चन नंबर सात, सात। चलिए, निम्नलिखित स्त्री पात्रों को संबद्ध नाटकों के साथ सुमेलित कीजिए। अब चलिए सुमेलित करिए इसको, कौन सा बनेगा? छोटा कर दिया गया है, सी ऑप्शन यहाँ पे आ रहा है कि सर सी हो जाएगा, बहुत अच्छा। जिन्होंने कहा कि सी हो जाएगा, बहुत बढ़िया। उर्वी को किससे लगाएंगे? उर्वी जो है पहला राजा में चली जाएगी, पहला राजा जो नाटक है उसमें, ठीक है। और सुंदरी कहाँ जा रही है? सुंदरी तो लहरे के राजहंस नंद की पत्नी है ना। और, और कहाँ गया? बेनुरति, बेनुरति कहाँ चली जा रही है? सूर्यमुख में। और देवसेना, देवसेना कहाँ जाएगी? बच गया एक ही तो बचा है, उसी में चले जाए, नहीं देहांतर भी एक है, ठीक है, देहांतर का कोई पात्र नहीं है, बहुत अच्छा। चलिए 8 नंबर पे आइए, थोड़ा सा इसको बड़ा किया जाए अब। हम्म, चलिए क्वेश्चन नंबर 8, प्रकाशन वर्ष के अनुसार सुरेंद्र वर्मा के नाटकों का सही क्रम है। प्रकाशन वर्ष के अनुसार आपको लगाना है। सुरेंद्र वर्मा का नाटक, देखिए बड़े-बड़े जो, जो नाटककार हैं चाहे उपन्यासकार हैं, उनके उपन्यासों या नाटकों का क्रम पूछता है, ठीक है, ये तो आपको दिमाग में बैठाना पड़ेगा इतना। चलिए क्वेश्चन नंबर 8 में क्या लगाएंगे? सेतुबंध है, आठवां सर्ग है और एक दूनी एक है, रति का कंगन है। तो यहाँ सेतुबंध आया है 1972 में, ठीक है, और आठवां सर्ग आता है 1976 में, एक दूनी एक, एक दूनी एक आता है 1987 में, और रति का कंगन जो है वो 2010 में आया है। कौन सा बनेगा, क्रम लगाइए। तो यहाँ आंसर जो है बी आया है, आठवां सर्ग, और आठवां सर्ग को पहले कर देंगे, पहले सेतुबंध होगा ना, पहले सेतुबंध, ठीक है, 72 में आया है सेतुबंध, 76 में आठवां सर्ग, 1987 में एक दूनी एक, और रति का कंगन सबसे लास्ट में 2010। चलिए क्वेश्चन नंबर 9 पे आइए। क्वेश्चन नंबर 9, चलिए यहाँ, यहाँ दिया है कि निम्नलिखित में से कौन से नाटक प्रेमचंद द्वारा रचित है? डिक्टेटर, संग्राम, बड़े खिलाड़ी, प्रेम की बेदी, कौन सा है? अब ये प्रश्न कहाँ बना है?
पता नहीं कहाँ बना है, दिया तो नहीं है, यूजीसी नेट में बना होगा। चलिए कौन सा आंसर बनेगा? हाँ बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, जिन्होंने कहा कि संग्राम है और प्रेम की बेदी, ठीक है, बिल्कुल ए विकल्प सही होगा। ठीक है, बहुत बढ़िया। चलिए आ जाइए दस नंबर पे। पर्णदत्त जयशंकर प्रसाद के किस नाटक का पात्र है? पर्णदत्त, इस नाटक को भी पढ़ना है एक बार, ठीक है। यहाँ आंसर आ गया सी, बहुत अच्छा, सी स्कंदगुप्त। ग्यारह नंबर पे आइए, बहुत बढ़िया। ग्यारह नंबर पे, निम्नलिखित में से किस नाटक का संबंध कालिदास के जीवन प्रसंगों से है? कालिदास के जीवन प्रसंगों से कौन सा है? ये तो हमने नाटक पढ़ा है, है ना, वीडियो आपको मिला है। आप सोच रहे हैं सभी नाटक जो है लाइव पढ़ दे, क्योंकि वीडियो बनाने में भी समय लगते हैं और लाइव पढ़ देंगे, ठीक है, तो सही रहेगा। चलिए बहुत अच्छा, यहाँ आंसर आ रहा है आषाढ़ का एक दिन, बहुत बढ़िया, आषाढ़ का एक दिन, मोहन राकेश। चलिए बारह नंबर पे आइए, कालिदास से संबंधित था वो। बारह नंबर पे, यह रक्तपात कब तक समाप्त होना है? दोनों पक्षों को खोना ही खोना है। चलिए दोनों पक्षों, कौन दोनों पक्षों, याद करिए कहाँ जाएगा। यह नाटक आप लोगों को मिल गया होगा, ठीक है, बहुत बढ़िया। यहाँ आंसर आ रहा है कि सी, हाँ धर्मवीर भारती का सी, बहुत अच्छा, सभी लोगों का आंसर सी आया हुआ है। चलिए क्वेश्चन नंबर तेरह, क्वेश्चन नंबर तेरह, सूर्य की अंतिम किरण से सूर्य की पहली किरण तक किस विधा की रचना है? क्या लगाएंगे? केवीएस पीजीटी हिंदी 2017 में पूछा गया है ये, और UP TGT 2000 ये भी किसी में पूछ लिया गया है, हमको लग रहा है कि 2013 में पूछा गया है, ठीक है। तो 2013 में टीजीटी में पूछा गया है यूपी के, और केवीएस के पीजीटी में 2017 में पूछा गया है। क्या है? नाटक। बहुत अच्छा, सभी लोगों का आंसर आ रहा है कि नाटक है, ठीक। क्वेश्चन नंबर चौदह पे आइए, नाटक है। क्वेश्चन नंबर चौदह पे, भारतेंदु मंडल के लेखकों में लेखकों में इनमें से कौन लेखक नहीं है? जो भारतेंदु मंडल में नहीं आता उसको आपको चूज करना है। चलिए ये देखिए के वी एस पी जी टी दो हज़ार सत्रह, भारतेंदु मंडल के लेखक नहीं है, आपसे पूछा गया, यही प्रश्न है ना। चलिए चौदह का कौन सा बना? शिव प्रसाद सितारे हिंद, भारतेंदु जी से पहले के हैं, ठीक है, भारतेंदु मंडल से क्या है, पहले के लेखक हैं शिव प्रसाद सितारे हिंद, राजा शिव प्रसाद सितारे हिंद। चलिए पंद्रह नंबर पे आ जाइए। पंद्रह नंबर, ध्रुव स्वामिनी नाटक का चरित्र पात्र निम्नलिखित में से कौन सा है? ध्रुव स्वामिनी नाटक का चरित्र पात्र, ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सा है? तो इसमें से आपको बताना है कौन सा पात्र है जो ध्रुव स्वामिनी नाटक में है। रामगुप्त, सिंहरण, विशाख, स्कंदगुप्त। तो ध्रुव स्वामिनी का जो है अनचाहा, अनचाहा, मनचाहा नहीं, अनचाहा, अनचाहा पति रामगुप्त, बहुत अच्छा, ए ऑप्शन, ए ऑप्शन। सोलह नंबर पे आइए, सोलह नंबर, निम्नलिखित में से किस ऐतिहासिक नाटक की रचना भारतेंदु युग के नाटककार श्रीनिवास दास ने की? कौन सा लगाएंगे? अमर सिंह राठौर लगा देंगे, या संयुक्ता स्वयंवर लगाएंगे, या महाराणा प्रताप लगाएंगे, या नील देवी लगाएंगे? इनका कोई नाटक है जिसकी आलोचना की गई थी सबसे पहले? बहुत अच्छा आंसर आ गया, संयुक्ता स्वयंवर, ठीक है, बहुत बढ़िया, संयुक्ता स्वयंवर। चलिए सत्रह नंबर पे आइए। धीमे धीमे तो नहीं चल रहे हैं, ठीक है ना स्पीड। अच्छा एक चीज़ और बताएंगे, क्या वीडियो रुक रहा है? वीडियो रुक रहा है या लगातार चल रहा है? कोई समस्या तो नहीं आ रही है वीडियो में? क्योंकि जब मैं इससे पहले क्लास लेता था बहुत रुकता था, रुक रुक कर चलता था। चलिए सत्रह का आंसर भी करते रहिए। दृश्य तत्व साहित्य की किस विधा का अनिवार्य वैशिष्ट्य है? यानी दृश्य, दृश्य किसमें जरूरी है? कहानी में नहीं, कहानी में कहाँ जरूरत है? उपन्यास में ना, कविता में नहीं, कहाँ जरूरत है दृश्य? नाटक में दिखाई देना जरूरी है। अच्छा लगातार है, ठीक है, बहुत अच्छा। तो डी ऑप्शन। अट्ठारह नंबर पे आइए।
निम्नलिखित में से कौन सा भारतेंदु हरिश्चंद्र का मौलिक नाटक नहीं है? अच्छा, नया नया आया था तो नखड़ा दिखा रहा था, इसीलिए रुक रहा था, अब हम समझ गए। अब थोड़ा पुराना हो गया, ठीक है, तो अब नखड़ा इसका कम हो गया है। देखना पड़ेगा कि कौन मौलिक है और कौन अनुदित है, ठीक है, क्योंकि यहाँ से प्रश्न बनना तय है। के वी एस पी जी टी हिंदी 2016 में बन चुका है ये। चलिए, यहाँ प्रेम योगिनी, विशस्य, विस्मौषधम, पाखंड विडंबन और चंद्रावली दिया हुआ है। पूछा है मौलिक नाटक नहीं है, तो सभी लोगों का आंसर आ गया है डी ऑप्शन, बहुत बढ़िया, डी पाखंड विडंबन मौलिक नहीं है, अनुदित है, बाकी सब क्या है, मौलिक। चलिए, सॉरी डी है, कोई बात नहीं। चलिए 19 नंबर पे आ जाइए। प्रकाशन वर्ष के अनुसार जयशंकर प्रसाद के नाटकों का सही क्रम लगा दीजिए। सबसे पहले कौन आएगा और सबसे लास्ट में कौन आएगा? लास्ट का पता है ना? हाँ, लास्ट का अंतिम नाटक तो हमको पता है कौन है। राज्यश्री तो है नहीं, स्कंदगुप्त नहीं है, हमको पता है। अंतिम नाटक वो लिख रहे थे ध्रुव स्वामी, उसके बाद उनकी मृत्यु हो गई, ठीक है, उसके बाद वो नाटक नहीं लिख पाए। और तो अंतिम तो दुगो में मिल गया। फिर राज्यश्री, इसमें देखें तो राज्यश्री से तो शुरू माना जा सकता है, हाँ ठीक है, बहुत अच्छा। क्रम भी, क्रम मैं लिख देता हूँ तब लीजिए। 1915 राज्यश्री का है, ठीक है, 1915 राज्यश्री का, और 1922 जो है आप कह सकते हैं अजातशत्रु के लिए, और 1928 लगा सकते हैं आप स्कंदगुप्त के लिए, और इसके लिए तो आप जान ही रहे हैं लास्ट है तैंतीस, थ्री थ्री, उन्नीस सौ तैंतीस, ठीक है। हाँ, पहला विकल्प ही सही है। तो जिन्होंने कहा कि पहला विकल्प बिल्कुल बहुत अच्छा, ए विकल्प। 20 नंबर पे आ जाइए, 20 नंबर क्वेश्चन पे आइए। निम्नलिखित में से किस नाटक में कृष्ण और वेणुरति के प्रेम का प्रदर्शन है? कृष्ण है और वेणुरति किसमें है? चलिए आंसर करिए फट से।
तो सभी लोगों का आंसर आ चुका है बी, बहुत अच्छा, बी। लक्ष्मी नारायण लाल का नाटक है और इसमें जो है कृष्ण और वेणुरति, ठीक है, बहुत बढ़िया, सभी लोगों का आंसर बी आया है, बिल्कुल, लक्ष्मी नारायण लाल का नाटक। अब आ जाइए 21 नंबर पे, समापन की ओर चल रहा है। इसका मतलब कि हम लोग जो है नौ बीस तक कंप्लीट कर सकते हैं, साढ़े नौ से तब हम लोग उपन्यास की क्लास रख लेंगे, ठीक है, आधा घंटा डिले करके, क्योंकि उसको फिर थोड़ा सा तैयार करने में भी समय लग जाता है, दस मिनट, ठीक है। तो यहाँ आंसर बना प्रवृत्ति निवृत्ति अथवा आसक्ति अनासक्ति का द्वंद्व मोहन राकेश के किस नाटक में प्रदर्शित होता है? बहुत बढ़िया, कौन सा नाटक है? यहाँ पे सभी लोगों का आंसर आ गया, बहुत अच्छा, डी। बहुत बड़ा द्वंद्व है इसमें कि क्या किया जाए, घर संभाला जाए या वनवास देखा जाए। बाईस नंबर पे आइए। बर्नार्ड शॉ का प्रत्यक्ष प्रभाव लेकर सन 1935 ईस्वी में हिंदी में एकांकी नाटक की रचना किसने की? चलिए प्रश्न का आंसर दीजिए। बर्नार्ड शॉ का प्रत्यक्ष प्रभाव लेकर एकांकी की रचना किसने किया है? बहुत बढ़िया। हाँ, बर्नार्ड से जो प्रभावित एकांकीकार या लेखक है वो भुवनेश्वर है, ठीक है, भुवनेश्वर क्रिकेट टीम में तेज गेंदबाज। आगे 22 के बाद आ जाइए 23 नंबर पे। भारत दुर्दशा भारतेंदु की किस भावना का आदर्श उदाहरण है? भारत दुर्दशा पारिवारिक चिंता है या मन की उदासीनता है या बाल समस्या है या देश हितैषणा है, तभी वो लिख रहे हैं। चलिए 23 नंबर पे आइए। अब भारत की दुर्दशा लिखेंगे तो देश की चिंता होगी तभी तो लिखेंगे ना। बहुत बढ़िया, सभी लोगों का आंसर आ गया कि डी ऑप्शन, ठीक है, भारत दुर्दशा में देश की चिंता है उनको। 24 नंबर पे आ जाइए। भारत दुर्दशा नाटक कितने अंकों में विभाजित करके लिखा गया है? कितने अंक है? 7 अंक, छह अंक, 5 अंक, 8 अंक, कितने अंक हैं इसमें?
व्यंग्य शैली में लिखा गया है थोड़ा। तो यहाँ आ गया आंसर का चौबीस बी, बहुत बढ़िया, छः छः अंक हैं। पच्चीस नंबर पे आइए, चलिए दिखाई देगा पच्चीस नंबर का, ये स्क्रीन पे दिखाई दे रहा होगा आपके। जयशंकर प्रसाद के नाटक स्कंदगुप्त के संदर्भ में कौन सा वाक्य गलत है? प्रश्न ये है, स्कंदगुप्त के संबंध में कौन सा? चलिए जल्दी करिए। इनमें गुप्त साम्राज्य की स्थितियों का चित्रण है, हाँ भाई ये तो ठीक है। स्कंदगुप्त नाटक के केंद्र में तलाक और पुनर्विवाह है, तलाक और पुनर्विवाह की समस्या तो वहाँ है ना ध्रुव स्वामिनी में, ये पॉइंट को नोट किया जाए। और देख लेते हैं, कलकत्ता उत, सॉरी कलात्मक उत्कर्ष की दृष्टि से प्रसाद के प्रमुख नाटकों में इस नाटक की गणना की जाती है, हाँ ये तो ठीक ही है। इसमें भारतीय और पाश्चात्य नाटक पद्धतियों का सुंदर समन्वय है, बिल्कुल। यहाँ पे बी ऑप्शन जो है आपको, बी ऑप्शन ठीक है। हाँ ये जो विशेषता दिया है तलाक और पुनर्विवाह का, ये ध्रुव स्वामिनी नाटक का है, ठीक है, बहुत अच्छा। बी ऑप्शन आपको लगाना है, कौन सा सही होगा इसमें? बी। छब्बीस पे आ जाइए। अजातशत्रु नाटक के लेखक कौन है? अजातशत्रु नाटक के लेखक वृंदावन लाल वर्मा। वृंदावन लाल वर्मा का जन्म उसी समय हुआ जब जयशंकर प्रसाद का हुआ था, ठीक है। Date birth, date of birth अब भी याद करिए, सन याद कर लीजिए, ठीक है, अट्ठारह सौ नवासी। भारतेंदु का अठारह सौ पचास है, तो यादें हैं। इनके जरूरत नहीं है, इनका जरूरत है और इनका जरूरत है, ठीक है। हाँ, कौन सा आंसर बनेगा? बहुत अच्छा, डी। तो यहाँ पे आंसर आ गया कि डी ऑप्शन बनेगा, जयशंकर प्रसाद, अजातशत्रु जयशंकर प्रसाद। चलिए सत्ताईस नंबर पे आइए। ये तो अब लग रहा है बहुत बड़ा स्क्रीन हो जाएगा, ठीक है, थोड़ा सा मैं छोटा करता हूँ इसको। कहाँ गया इसका तो विकल्प ही नहीं दिख रहा है, है? यद्यपि मैंने बहुत से लोग भारत विजय पर तुम्हारे बिना निर्मल मुझको तुम्हारा बड़ा, यहाँ चला गया। अच्छा यहाँ इसका विकल्प है, ठीक है। थोड़ा सा, थोड़ा सा इसको पहले प्रश्न को पढ़ लीजिए, प्रश्न को आप देखेंगे उसके बाद विकल्प दिखाते हैं, ठीक है। क्वेश्चन और विकल्प में थोड़ा सा डिस्टेंस हो गया है, ठीक है। थोड़ा सा क्वेश्चन में और विकल्प में, पहले आप क्वेश्चन पढ़ लीजिए तब विकल्प दिखाते हैं। लीजिए मैं स्क्रीन पे थोड़ा बड़ा कर देता हूँ इसको, ठीक है, हाँ, बड़ा कर दिया। चलिए, यद्यपि मैंने बहुत से लोग भारत विजय को भेजे हैं, पर तुम्हारे बिना सब निर्बल हैं, मुझको तुम्हारा बड़ा भरोसा है, अब तुमको वहाँ जाना होगा। यह कहकर भारत दुर्दशा नाटक में भार दुर, भारत दुर्देव ने किस हिंदुस्तान, किसे हिंदुस्तान जाने के लिए आ, कहा है लास्ट में? तो चलिए अब आ जाइए, भारत विजय के लिए किसको भेज दिया वो? सत्यानाश फौजदार को, या आलस्य को, या मदिरा को, या अंधकार को? किसी को तो भेजा, एकदम जाके तहस नहस कर दिया इंडिया को। अंधेरा कायम रहेगा, है ना, शक्तिमान में आता है अंधेरा कायम रहेगा। कौन सा आंसर लगाएंगे? हाँ, वो बोला कि अंधकार, तुम अंधेरा चले जाओ वहां पर, ठीक है, अंधेरा कायम रहेगा, अंधकार, बहुत बढ़िया, डी ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है, डी ऑप्शन। चलिए 28 नंबर पे आ जाइए, क्वेश्चन नंबर 28, ठीक है। और जो प्रश्न गलत हो रहे हैं उनको आप नोट कर लिया करिए, उसको जो शब्द गलत हो रहे हैं शब्द को देखिए, ठीक है, उनको नोट करिए, तभी आपका सही हो पाएगा। आप ये प्रतिज्ञाबद्ध हो जाइए कि एक प्रश्न अगर जब तक नया है और मेरे सामने से गुजर रहा है, गलत हो गया कोई बात नहीं, लेकिन जब दूसरी बार वो आपके सामने से गुजरे तो वो गलत नहीं होना चाहिए। इस, इस ये प्रतिज्ञा करिए आप, ठीक है। चलिए, तब आप बार बार जो है क्वेश्चनों को देखेंगे थोड़ा। इसमें क्या लगाएंगे? नाटक के अतिरिक्त मोहन राकेश की पहचान हिंदी साहित्य में किस रूप में है? आ, तो दिया है समांतर कहानी आंदोलन के नेतृत्वकर्ता के रूप में दिखाई देते हैं, अकहानी आंदोलन के प्रमुख हस्ताक्षर के रूप में दिखाई देते हैं, सचेतन कहानी आंदोलन के नेतृत्वकर्ता के रूप में दिखाई देते हैं, नई कहानी आंदोलन के प्रमुख हस्ताक्षर के रूप में दिखाई देते हैं। तो कौन सा लगाएंगे यहाँ पर? नई कहानी में है ना, हाँ बहुत अच्छा, सभी लोगों का आंसर डी आया हुआ है।
ठीक है, मेरा भी तो गलत होता था जब मैं पढ़ता था, ठीक है। अब गलत, सही और गलत दो ही विकल्प होते हैं। ये बताओ, किसी इस प्रश्न में केवल या तो सही हो सकता है या तो गलत हो सकता है, दो ही विकल्प हैं, ठीक है। तो हेड आएगा तो सही हो जाएगा, टेल आएगा तो गलत हो जाएगा। तो चलो अभी सिक्का जो है टेल आ रहा है तुम्हारे लिए, ठीक है, कोई बात नहीं, एक समय आएगा हेड आएगा, परेशान ना हो। धीरे धीरे ये होता है, ठीक है, धीरे धीरे जैसे जैसे अनुभव बढ़ता जाएगा धीरे धीरे क्वेश्चनों पे पकड़ होती चली जाएगी, सही होने लगेगा। आषाढ़ का एक दिन, आषाढ़ का एक दिन, ये कौन सा क्वेश्चन है? उनतीस नंबर का क्वेश्चन है। नाटक के आधार पर प्रिय प्रियंगु मंजरी के संदर्भ में गलत तथ्य कौन सा है? गुप्त वंशीय राजा राजदुहिता है, कालिदास की, मैं ये क्यों कर रहा हूँ, मैं ये क्यों कर रहा हूँ, इसको हटाइए। हाँ, कालिदास की परिणीता है, या राजनी राजनीति के दाव पेंचों में निपुण नहीं है, या विदुषी है। तो कह रहा है कि संदर्भ में कौन सा गलत तथ्य, कौन सा मतलब गलत होना चाहिए, ठीक है, कौन सा लगाएंगे? तो यहाँ लगा दिया कालिदास की परिणीता है, गलत तथ्य कौन सा है ये पूछा गया है, क्या लगाएंगे? आषाढ़ का एक दिन नाटक के आधार पर प्रियंगु मंजरी के संदर्भ में गलत तथ्य कौन सा है? दे दिया गुप्त वंशीय राजा दुहिता है, दुहिता पुत्री, दुहिता का मतलब क्या है? पुत्री है, या कालिदास की परिणीता है, या फिर राजनीति के दांव पेचों में निपुण नहीं है, या विदुषी है। तो यहाँ आंसर आप लोगों ने क्या किया? सी, सी आंसर आप लोगों ने लगाया है, ठीक है। वो आ, राजनीति के दांव पेच में निपुण नहीं है, ऐसा बात नहीं है, ठीक है। राजनीति के दांव पेच में वो बहुत निपुण है, इसीलिए तो कालिदास को जो है वो उसके पिता जो है अब मरने वाले हैं, उसको पता चल जाता है, ठीक है। अरे मरने वाले कह रहे हैं, गलत हो गया। और जैसे एक का कश्मीर का, हाँ कश्मीर है जहाँ पर इनको राज दिया गया संभालने के लिए, ठीक है, कश्मीर ही है, अब मुझे याद जहाँ तक है कि आषाढ़ के एक दिन में। तो इनको जो दाव पेच, ये राजनीति के दाव पेच इनको, इसको पता है प्रियंगु मंजरी को, ऐसा नहीं है क्योंकि राजकन्या है, राजपुत्री है और उसको दाव ही पेच ना पता रहे तो उसको दाव पेच पता है। और जब यहाँ आती है इसके यहाँ अल क्या है, मालविका नाम है ना, हाँ, उसके यहाँ आती है तो आप उसके बाद देख सकते हैं किस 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 तरीके से वो बोलती है कि आपका मैं घर बनवा देती हूँ, आपको भी लेते चलूँगी, आपको अपने किसी नौकर से या किसी जो है सैनिक से ब्याह करा दूंगी। तो ये दाव पेच ही है, ठीक है। हाँ, ये दाव पेच ही है, गणित लगा रही है। क्यों क्यों ऐसा कर रही है? क्योंकि उसका मन नहीं लगता है, वो भाग भाग इधर आता है इधर आता है, तो सोची इसको भी साथ लेते चलें, इसका विवाह करा देंगे तो खुदे जो है मामला सलट जाएगा। तो दाव पेच में वो बिल्कुल बहुत निपुण है, ठीक है। आ चूंकि यहाँ दिया है कि निपुण नहीं है, यहाँ देना था निपुण है, तो ये विकल्प आप लोगों का बिल्कुल सही है, उनतीस का सी, बिल्कुल बहुत अच्छा। उपन्यास होगा इसी के बाद नौ तीस पे, साढ़े नौ से होगा, अब उसका समय निश्चित हो चुका है साढ़े नौ से, ठीक है। चलिए लास्ट प्रश्न आ गया, आ, सुपर सिक्सटी का ये अंतिम प्रश्न है, तीसवां विकल्प है, अरे सॉरी तीसवां प्रश्न है साहित्य से। यहाँ दिया हुआ है कि सोच रहा हूँ कि वह आषाढ़ का ऐसा, इसको मैं हटा देता हूँ इधर, हाँ, सोच रहा हूँ कि वह आषाढ़ का ऐसा ही दिन था, ऐसी ही घाटी में मेघ भरे थे और असमय अंधेरा हो आया था। मैंने घाटी में एक आहट हरिण शावक को देखा था और उठाकर यहाँ ले आया था, तुमने उसका उपचार किया था। ये वाक्य किसने किससे कहा? चलिए कौन सा लगेगा? अब कौन उठा के लाया था? स्टोरी तो हमने पढ़ के सुनाया था आप लोगों को, है ना। बहुत बढ़िया। कालिदास उठा के लाता है और मल्लिका को दिया था, वो मल्लिका जो है उसका उपचार करती है, ठीक है, उसको दूध दूध पिलाती है। बहुत अच्छा। <clears throat> तो यहाँ पे हमारा जो है ये क्लास समाप्त होती है। हम लोग फिर कल बिल्कुल आठ बजे, ठीक है, आठ बजे एट पी एम पर उपस्थित हो जाएंगे। सुपर सिक्सटी, तीस प्रश्न व्याकरण के और तीस प्रश्न साहित्य के साथ, और नौ तीस पे, नौ तीस पी एम पर उपन्यास साहित्य हम लोग पढ़ेंगे, ठीक है, अभी जस्ट दस मिनट बाद। तो आप सभी लोगों को जुड़े रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। शुभ रात्रि।